Hello guys, welcome to our channel BeautyTipsYACHIKA. I hope you are all good. तो आज मैं इस वीडियो में बात करने वाली हूँ प्लम के ग्रीन टी फेस वॉश के बारे में। गाइस, प्लम का टोनर भी मैं यूज़ कर रही हूँ और उसकी वीडियो भी जल्दी ही आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सबसे पहले सब्सक्राइब कीजिए एंड बेल बटन को प्रेस कीजिए। तो गाइस चलिए without wasting any time let's begin with the video. ये जो ग्रीन टी के प्रोडक्ट्स होते हैं ये always oily skin and acne acne prone skin के लिए बेस्ट होते हैं। तो गाइस इस फेस वॉश में जो इंग्रेडिएंट्स है वो फर्स्ट इंग्रेडिएंट्स है green tea and second ingredients जो है वो है Glycolic acid. ये टू इंग्रेडिएंट्स इसके बेस्ट इंग्रेडिएंट्स है और इसी से इसमें जो भी आ, इसका जो इफेक्ट आता है आपके फेस पर वो इन दोनों इंग्रेडिएंट्स के थ्रू ही आता है। तो इसका फर्स्ट इंग्रेडिएंट्स ग्रीन टी है जो कि एक बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एंटीऑक्सीडेंट है और ये हमारी स्किन पर जितना भी एक्स्ट्रा ऑयल होता है उसको रिमूव करता है, हमारी स्किन की जो डेड स्किन सेल्स है उनको रिमूव करता है। एंड ये जो हमारी स्किन पर जो ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स होने की जो आ, होती है, मतलब अगर धूल मिट्टी लगने के बाद हो जाते हैं हमारी स्किन पर तो उनको भी प्योर क्लीन करता है। ग्रीन टी से हमारे डार्क स्पॉट्स भी रिमूव होते हैं। एंड आपको पता होगा कि ग्रीन टी का यूज़, ग्रीन टी के जो पाउचेज़ होते हैं उसका यूज़ डार्क सर्कल के लिए किया जाता है। तो इस फेस वॉश का कहीं ना कहीं हमारे डार्क सर्कल पर भी इफ़ेक्ट पड़ता है और वो गुड इफ़ेक्ट पड़ता है। तो ये हमारे कहीं ना कहीं हमारे डार्क सर्कल को भी सही करता है। अगर हम इसको रेगुलर या काफ़ी टाइम तक, लॉन्ग टाइम तक हम हम इस फेस वॉश को यूज़ करते हैं तो इसका इफ़ेक्ट बहुत ही अच्छा हमारे फेस पर आता है। सेकंड जो इसका इंग्रेडिएंट्स है वो है Glycolic acid. Glycolic acid भी हमारी स्किन के जो सेल्स होते हैं उनको रिपेयर करता है, उनको, उन पे जो बैड स्किन सेल्स होते हैं उनको रिमूव करता है, हमारे पोर्स को क्लीन करता है। हमारे पोर्स में जैसे हम आ, आ, वर्किंग वुमेन होती हैं तो वो बाहर जाती हैं, उनके फेस पर धूल मिट्टी लग जाती है। अब नाइट में आकर अगर हम इस फेस वॉश से हमारे अपने फेस को वॉश करते हैं तो वो आपके फेस से जो भी धूल मिट्टी लगी रहती है वो सब क्लीन कर देगा। तो गाय Glycolic acid जो है हमारे स्किन के जो पोर्स होते हैं उनको क्लीन करता है, उनको बहुत ज़्यादा उनके अंदर जो डर्ट होती है उनको रिमूव करता है एंड जो ब्लैक हेड्स और वाइट हेड्स होने की जो संभावना होती है उसको भी सही करता है। और इसी के साथ साथ जब हमारे फेस के जो पोर्स होते हैं वो क्लीन हो जाते हैं तो फिर हमारी स्किन ब्राइट होने लगती है। अभी किसी भी चीज़ को ले लो, अगर हम उसको क्लीन कर देंगे तो वो धीरे धीरे ब्राइट होने लगेगी। तो यही रोल हमारे फेस का होगा।
जब हमारे फेस पर सारी impurities जो है वो क्लीन होने लग जाएगी, सारे आ, हमारे फेस के पोर्स जो है क्लीन होने लग जाएंगे, तो हमारा जो स्किन टोन है वो चेंज होने लगेगा और हमारे स्किन टोन जो है वो ब्राइट होने लगेगा। एंड Glycolic acid जो है वो हमारे स्किन पर पिंपल होने से भी बचाता है, क्योंकि पिंपल होने का जो प्रोसीजर होता है वो सिर्फ ब्लैक हेड्स और वाइट हेड्स से ही शुरू होता है। जब हमारे फेस पर धूल मिट्टी लगती है और हम उसको ठीक से क्लीन नहीं कर पाते हैं तो वो वाइट हेड्स में कन्वर्ट हो जाते हैं और वाइट हेड्स बनने के बाद वो पिंपल का रूप ले लेते हैं। तो ये हमारे फेस पर पिंपल होने से भी रोकता है ग्लाइकोलिक जो एसिड होता है। तो ये FACE WASH जो है ऑयली स्किन वालों के लिए एंड एक्ने प्रोन स्किन वालों के लिए बहुत अच्छा है। इस उन लोगों के लिए इसका जो रिज़ल्ट उनको दिखाई देगा बहुत ही अच्छा दिखाई देगा। तो ये FACE WASH जो है हमारी स्किन के टॉप लेवल में जाकर हमारी स्किन में पेनिट्रेट होकर हमारी स्किन के DEAD SKIN CELLS को रिमूव करता है और इसीलिए हमारी स्किन ब्राइटन लगने लगती है। पहले क्या होता था, हमको अपने स्किन की डेड स्किन निकालने के लिए वीक में एक बार स्क्रब का यूज़ करना होता था। आप सब लोगों ने भी किया होगा, लेकिन वो स्क्रब कहीं ना कहीं हमारी स्किन को हर्ष करता था। आ, किसी की बहुत ज़्यादा सेंसिटिव स्किन होती है तो उस पर स्क्रब करने से वो स्किन जो है और ज़्यादा रेड हो जाती है। एंड इसी तरह मेरे स्किन पे भी आ, कोई भी ज़्यादा स्क्रब यूज़ नहीं कर पाती मैं, स्किन में बहुत ज़्यादा रैशेस से हो जाते हैं, रेडनेस आ जाती है, तो इसलिए वो बहुत ज़्यादा हर्ष होता है, हर्ष होता है हमारी स्किन के लिए। जितने भी स्क्रब आते हैं मार्केट में जो कि बहुत ज़्यादा हार्ड होते हैं, तो इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए प्लम कंपनी ने जो इस FACE WASH के अंदर डाला है AHA chemical. AHA chemical हमारे जो स्किन पर वर्क करेगा वो स्क्रब की करे, स्क्रब की तरह करेगा। इसके अंदर जो है बहुत छोटे-छोटे से सेल्स हैं, बहुत छोटे-छोटे से डॉट्स हैं जो कि एक स्क्रब की तरह हमारी स्किन पर वर्क करेंगे, लेकिन वो आपकी स्किन पर चुभेंगे नहीं, क्योंकि वो जो डॉट्स हैं वो एक केमिकल या किसी चीज़ से बने हुए हैं, तो वो आपकी स्किन पर बिल्कुल भी चुभेंगे नहीं। उनसे जो आपकी स्किन है वो बिल्कुल प्योर क्लीन हो जाएगी, लेकिन वो आपकी स्किन को हर्ष नहीं करेंगे। तो इस FACE WASH को यूज़ करने के साथ साथ आपको कोई अदर स्क्रब का भी यूज़ करना ज़रूरी नहीं होगा, आपकी स्किन इसी FACE WASH से पूरी तरह से क्लीन हो जाएगी। एंड सबसे अच्छी बात इस FACE WASH में ये है कि ये FACE WASH without paraben है, सल्फेट फ्री है एंड इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट हमारी स्किन पर नहीं है। ये 100% वेगन है और इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। ऑल स्किन टाइप वालों के लिए ये FACE WASH है। आप ड्राई स्किन हो, ऑयली स्किन हो, कॉम्बिनेशन स्किन हो या फिर सेंसिटिव स्किन हो, ऑल स्किन टाइप स्किन इसको यूज़ कर सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। वैसे खासकर ये ऑयली स्किन वालों के लिए एंड पिंपल प्रॉन स्किन वालों के लिए बना हुआ है, जो इस पर लिखा हुआ है।
का टेक्सचर आप
देख सकते हैं वाइट कलर का है एंड इसके अंदर छोटी-छोटी बीड्स हैं जो कि हमारे स्किन को सॉफ्ट एंड सफल बनाते हैं एंड एक स्क्रब की तरह हमारी स्किन पर वर्क करते हैं और वाइट हेड ब्लैक हेड्स को रिमूव करते हैं एंड डेड स्किन सेल्स को रिमूव करते हैं। तो बहुत ही जेंटल ये FACE WASH है। इसका बहुत अच्छा इफ़ेक्ट होता है। अगर आप इसको रेगुलर यूज़ करते हैं तो आपको अपनी स्किन में चेंजेस देखने को ज़रूर मिलेंगे। तो गाइस 150 ml का ये ट्यूब है एंड ये मेरे को थ्री हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ की मिली है ऑनलाइन। अगर आपको ये आ, ये जो फेस वॉश है परचेज़ करना है, बाय करना है तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, आप वहाँ से इजीली परचेज़ कर सकते हैं। अदरवाइज़ जहाँ से आपको सही प्राइस में सही क्वांटिटी मिले आप वहाँ से परचेज़ कर सकते हैं। So now let's talk about my feedback on this product because इसमें जो इंग्रेडिएंट्स है वो बहुत ही अच्छे इंग्रेडिएंट्स है। ग्रीन टी बहुत ही पावरफुल इंग्रेडिएंट्स है हमारी स्किन के लिए, जो कि ऑयल कंट्रोल करता है एंड टैन रिमूव करता है, डार्क स्पॉट्स को लाइट करता है, साथ ही साथ हमारे डार्क सर्कल को भी सही करता है। तो ग्रीन टी बहुत ही पावरफुल इंग्रेडिएंट्स है हमारी स्किन के लिए। साथ ही साथ इसमें सेकंड जो इसका इंग्रेडिएंट्स है वो Glycolic acid, वो भी बहुत अच्छा है। उस वो भी हमारी स्किन को क्लीन अप करने में बहुत हेल्प करता है, हमारी स्किन से वाइट हेड्स ब्लैक हेड्स होने नहीं देता एंड पिंपल की प्रॉब्लम को भी दूर करता है। तो इसके दोनों इंग्रेडिएंट्स इतने अच्छे हैं कि मुझे ये फेस वॉश बहुत अच्छा लगा। इस फेस वॉश को अप्लाई करने पर आपको इतना अच्छा फील होगा कि आपको स्किन, आपकी स्किन रेगुलर, अगर आप रेगुलर इसको यूज़ करोगे तो आपकी स्किन डे बाय डे आपको इम्प्रूवमेंट दिखाई देगा अपनी स्किन में। तो आप इसको एक बार यूज़ करके ज़रूर देखें। अगर आपकी ऑयली स्किन है एंड पिंपल है आपकी स्किन में तो आप ज़रूर ट्राई करें। पिंपल प्लम के जो प्रोडक्ट है बहुत ही अच्छे हैं, इनका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होता एंड हंड्रेड परसेंट वेगन होते हैं, तो इसलिए ये प्रोडक्ट आप ज़रूर यूज़ करें। इसमें कोई भी हार्श केमिकल नहीं होता जो आपकी स्किन को हार्श करेगा। तो मैंने प्लम के दो प्रोडक्ट मंगवाए थे, एक ये फेस वॉश जिसको मैं काफ़ी टाइम से यूज़ कर रही हूँ एंड सेकंड एक टोनर है जो कि रोज़ राइस वाटर का है, उसका भी मैं रिव्यू आपको दूंगी। अभी मैंने उसको इतना ज़्यादा यूज़ नहीं किया है, अभी मैं उसको यूज़ कर रही हूँ, तो काफ़ी जब मुझे उसका रिज़ल्ट दिखाई देने लगेगा तब मैं उसका आपके साथ रिव्यू शेयर करूँगी। इसी तरीके की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल बटन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, bye bye.